Friends, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे Thermal Engineering में barrel calorimeter के बारे में। हम इसमें जानेंगे barrel calorimeter क्या कहलाता है। Barrel calorimeter, barrel calorimeter जो होता है इसका इस्तेमाल हम स्टीम की Dryness Fraction को निकालने के लिए करते हैं। ये मेथड होती है जिसके द्वारा Dryness of Fraction निकाला जाता है। इसमें जो होता है, इसमें क्या होता है, जो एक, एक ये इसमें इसमें एक ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं, एक जिसमें एक स्टीम पाइप होता है, यहाँ कंट्रोल वाल्व होता है और इसमें टब होता है। टब में हम इसमें वाटर को फिल करके रखते हैं। स्टीम पाइप में हम स्टीम नोजल के द्वारा स्टीम को रखते हैं। थर्मोमीटर इसमें इस्तेमाल करते हैं। थर्मोमीटर का इस्तेमाल होता है इसमें टेम्परेचर को मेजर करने के लिए। इसके अलावा इसको कवर किया जाता है, इसके कारण स्टीम इसमें बाहर ना निकले। कैलोरीमीटर इसमें इस्तेमाल करते हैं। इंसुलेशन पार्ट, इंसुलेशन पार्ट पात्र होता है, इसके चारों तरफ हम इंसुलेशन लगा देते हैं जिसके कारण हीट ना करे, बाहर, बाहर की तरफ पर गर्म ना करे। और एक प्लेटफॉर्म होता है जिसमें इसको रखा जाता है। इसमें क्या होता है, जब हम इसमें स्टीम को स्टीम पाइप के द्वारा इसमें फ्लो करते हैं तो फ्लो करने के बाद कंट्रोल वाल्व के द्वारा इसको ओपन कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं। ओपन कर देते हैं तो ये स्टीम हमारे ट्यूब में आ जाती है स्टीम नोजल के द्वारा, स्टीम नोजल के द्वारा आ जाती है यहाँ पर, और कंट्रोल वाल्व के द्वारा हम इसको इस्तेमाल करते हैं। और जो वाटर है, वाटर को जब हीट करते हैं तो वाटर का जो थर्मोमीटर है इसको, इसके द्वारा हम वाटर की रीडिंग निकाल लेते हैं। और इसमें कैलो, कैलो, इसको कवर किया हुआ है। कवर करने के बाद इसमें हम क्या करते हैं, दोनों के बीच में स्टीम और वाटर के बीच में Dryness Fraction को निकालते हैं और इसको ही हम barrel calorimeter बोलते हैं। barrel calorimeter में जो हम पैरामीटर लेते हैं, पी होता है इसमें pressure of the steam in bar, P होता है स्टीम का प्रेशर जिसकी यूनिट होती है बार। टी होता है इसमें temperature of steam formation at pressure P, ये स्टीम टेबल से निकलेगा आपको। टी आता है इसमें जो हम प्रेशर के द्वारा स्टीम फॉर्मेशन के द्वारा स्टीम टेबल से जो निकालते हैं टेम्परेचर, वो टी कहलाता है। H F G, H F G जो होता है वो होता है latent heat of steam at pressure P पर फ्रॉम स्टीम टेबल, ये स्टीम टेबल से निकलेगा। एम सी जो होता है ये होता है mass of the calorimeter, calorimeter का मास होता है एम सी। तो ये होते हैं, पी होता है pressure of the steam in bar, T होता है temperature of steam formation at pressure P from steam table से निकलेगा। एच एफ जी जो होता है लेटेंट हीट होता है अब स्टीम एट प्रेशर पी पर निकलेगा स्टीम टेबल से। एम सी जो होता है मास ऑफ द calorimeter होता है इसमें।
कुछ और इसमें अलग आया है, जैसे सी सी होता है इसमें specific heat of the calorimeter, calorimeter का स्पेसिफिक हीट होता है सी सी नोट करते हैं। एम सी होता है इसमें water equivalent of the calorimeter, calorimeter का वाटर के इक्विवेलेंट लेकर के एम सी बराबर होता है। इसका फार्मूला होता है M C into C C के बराबर। एम एस इसमें जो यूज होता है वो होता है mass of the steam, steam को कंडेंस करने में जो मास होता है एम एस की वैल्यू करते हैं। एम डब्ल्यू होता है mass of cold water in the calorimeter, cold water जो इसमें भरा जाता है उसका जो मास होता है एम डब्ल्यू होता है। टी वन होता है initial temperature of water and calorimeter, water और कैलोरीमीटर के बीच का इनिशियल टेम्परेचर टी वन होता है। टी टू होता है final temperature of water and calorimeter, water और कैलोरीमीटर का फाइनल टेम्परेचर टी टू होता है। सी डब्ल्यू होता है specific heat of water, water का स्पेसिफिक हीट को हम सी डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, जिसकी वैल्यू होती है ये 4.2 किलोजूल पर किलोग्राम केल्विन। एक्स होता है इसमें dryness fraction of steam sample, steam का जो Dryness Fraction होता है उसको एक्स से डिनोटेड करते हैं। इसमें दो कंडीशन पे निकलता है। पहला निकालते हैं heat lost by steam, steam के द्वारा हीट लॉस्ट हुई जो वो, फिर निकालते हैं heat gain by water and calorimeter, water and calorimeter के में हीट गेन हुई वो, तो हम पहले हीट लॉस्ट निकालेंगे, इसका फार्मूला हो जाएगा ये M S into X H F G plus C W T minus T two. ये आपको फार्मूला लगाना पड़ेगा हीट लॉस्ट के लिए। एम एस रहेगा स्टीम का mass, X dryness fraction, H F G आपको लेटेंट हीट है, सी डब्ल्यू मतलब स्पेसिफिक हीट है वाटर का, और टी आपको टेम्परेचर है स्टीम टेबल से जो निकलेगा, और टी टू है फाइनल टेम्परेचर, ये है। फिर आएगा heat gained by water and calorimeter, water और कैलोरीमीटर के बीच में जो हीट गेन हो रही है उसका फार्मूला हो जाएगा ये M W into C W plus M C into C C T two minus T one. M W जो होगा वाटर का मास, सी डब्ल्यू होगा specific heat of water, M C होगा मास ऑफ कैलोरीमीटर, और सी सी होगा specific heat of calorimeter, T two होगा फाइनल टेम्परेचर, टी वन होगा इनिशियल टेम्परेचर। इन सबको हम रखने के बाद पहला इक्वेशन करेंगे और दूसरा इक्वेशन करेंगे, दोनों इक्वेशन को हम बराबर ले आएँगे। जब बराबर लाएँगे तो फार्मूला ये बन जाएगा M S X into H F G plus C W T minus T two बराबर हो जाएगा M W C W plus M C into C C T two minus T one. इसके द्वारा हम Dryness Fraction निकाल सकते हैं। ये फार्मूला हो जाएगा हमारे पास सेपरेट barrel calorimeter का Dryness Fraction का फार्मूला। इसके द्वारा हम एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं Dryness Fraction.